Hello friends, welcome to online classes. आज हम बात करने जा रहे हैं राजस्थान के प्रमुख त्यौहार। इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे। Rajasthan GK का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे पूरे पूरे चांस बनते हैं एक से दो क्वेश्चन पूछे जाने के। और फ्रेंड्स देखिए, इस टॉपिक से रिलेटेड हंड्रेड क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे रखे हैं जो प्रीवियस ईयर में किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो देखो, आपको करना कुछ भी नहीं है, वीडियो को स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक देखना है जिससे आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। और कमेंट बॉक्स में जिस किसी क्वेश्चन का आंसर आता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर बताना है। और देखो, इस तरह से अगर आप कंटिन्यूसली इन सीरीज़ को देख रहे हो तो आपको बहुत ही फायदा मिलने वाला है, क्योंकि आप जानते हो कि जब एग्जाम का लास्ट टाइम होता है, आप जानते हो कि सारे एग्जाम बहुत ही पास है, जैसे राजस्थान पटवार का है दस जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा, तो बस ये वो टाइम होता है, थ्योरी पार्ट है उसको पढ़ने का टाइम होता ही नहीं है। यहाँ पे ये होता है कि प्रीवियस ईयर पेपर जल्दी से जल्दी, ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर पेपर लगाओ और जो भी मतलब कि क्वेश्चन है टॉपिक वाइज लगाओ, कैसे भी लगाओ, क्यूज लगाओ क्वेश्चंस की। तो हमारा मोटो यही है कि पूरे टॉपिक आपके कवर हो जाएं, टॉपिक वाइज, हर टॉपिक वाइज क्विज हो जाए, यहाँ पे रिवीजन हो जाए। इसीलिए देखो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस हम हर टॉपिक के लेके आते हैं जो भी प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं बार बार क्वेश्चंस। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है राजस्थान के प्रमुख त्यौहार, और इससे रिलेटेड सौ क्वेश्चंस को मैंने यहाँ पे रखा है। तो चलो फ्रेंड्स देखते हैं पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके सामने है। आपसे पूछा जा रहा है कि श्री कृष्ण भ्राता बलराम, जो श्री कृष्ण है इनके भाई बलराम जी का जन्मोत्सव जो है हल षष्ठमी पर कब मनाया जाता है। इसके लिए फ्रेंड्स चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो श्री कृष्ण भ्राता जिनका नाम है बलराम जी, इनका जन्मोत्सव की बात करें तो भाद्रपद कृष्ण षष्ठमी को मनाया जाता है। तो आपका आंसर जो होगा option A, option A right answer हो जाएगा, भाद्रपद कृष्ण नहीं, ए नहीं सॉरी, ऑप्शन डी में है ये, भाद्रपद कृष्ण षष्ठमी की बात हुई है तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको यहाँ पे बताना है कि निम्न में से कौन सा त्योहार है जो कि कार्तिक मास में नहीं मनाया जाता है। अब देखो यहाँ पे जो चार ऑप्शंस आपके सामने दिए जा रहे हैं इनमें से तीन ऑप्शंस तो ऐसे हैं जो कि कार्तिक मास में मनाए जाते हैं और एक ऐसा ऑप्शन है जो कि कार्तिक मास में नहीं मनाया जाता। तो यही हमारा आंसर होगा। तो चेक करते हैं, करवा चौथ, अहोई अष्टमी, शरद पूर्णिमा या फिर रूप चतुर्दशी। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा शरद पूर्णिमा जो है ये त्योहार कार्तिक मास में नहीं मनाया जाता। बाकी सारे जो करवा चौथ, अहोई अष्टमी और रूप चतुर्दशी ये सभी मनाए जाते हैं कार्तिक मास में। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा जा रहा है कि किस तिथि को लोक देवता गोगा जी की पूजा की जाती है। गोगा जी की पूजा के बारे में पूछा गया है और इसके लिए यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं फ्रेंड्स।
तो देखो गोगा जी की बात करें तो गोगा जी की पूजा कब की जाती है आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो देखो भाद्रपद कृष्ण नवमी राइट आंसर है। गोगा नवमी आ, बोलते हैं इसे। गोगा नवमी कब मनाई जाती है? भाद्रपद कृष्ण नवमी। तो देखते हैं कौन से ऑप्शन में Bhadrapad Krishna Navami, option B right answer है। अब देखो इसके बारे में बात करें तो इस दिन लोक देवता जो गोगा जी हैं, गोगा जी की बात करें तो जब मैंने लोक देवता वाला टॉपिक पढ़ाया था तब मैंने बताया था कि पंचपीरों में से ये एक है। इनकी गोगा नवमी पे इस दिन इनकी पूजा की जाती है। और जो गोगा जी हैं इनका मतलब कि हनुमानगढ़ जिले में गोगा मेडी नामक स्थान पर मेला भरता है, ये भी ध्यान रखना है। आपसे पूछे गोगा जी का मेला कहाँ भरता है तो हनुमानगढ़ जिले में गोगा मेडी नाम का स्थान है, वहां पे इनका मेला भरता है, जहां लाखों तीर्थ यात्री मेले में आकर गोगा जी की पूजा अर्चना करते हैं। नेक्स्ट देखिए, ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, वर्ष में दो बार मनाया जाने वाला हिंदू त्योहार कौन सा है? दशहरा, गणगौर, होली या फिर नवरात्रा। तो फ्रेंड्स इसका आंसर तो सभी को पता होना चाहिए, वर्ष में दो बार नवरात्रे मनाए जाते हैं, आप सभी को अच्छे से पता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, करेक्ट आंसर हो जाएगा नवरात्रा। नेक्स्ट देखिए, शिव व गौरी की पूजा किस त्योहार पर प्रतीकात्मक रूप से होती है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इजीली आंसर भी इसका पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स शिव और गौरी की पूजा की बात करें तो ये किस त्योहार पे होती है? गणगौर पे होती है, गणगौर पे। अब जानते हैं गणगौर के बारे में, तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो बताओ कब मनाया जाता है। गणगौर की बात करें तो लिख सकते हो आप चैत्र शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है। और यहाँ इस दिन क्या होता है कि जो मतलब कि सुहागिन स्त्रियां होती है उनके लिए ये त्यौहार बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार होता है। और ये जो त्यौहार है गणगौर, ये शिव व पार्वती के अखंड प्रेम का प्रतीक होता है। और गणगौर का जो त्यौहार है इसमें मतलब कि गण, अब देखो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ फ्रेंड्स गण, गणगौर में गण का मतलब तो होता है महादेव, आपको ध्यान रखना है गण का मतलब महादेव और गौरी है ना। तो गणगौरी में मतलब कि गौर, गणगौरी तो गौरी का मतलब क्या हो गया पार्वती, गौरी का मतलब पार्वती, गण का मतलब महादेव, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इस दिन कुंवारी कन्याएं मनपसंद वर प्राप्ति तथा विवाहित स्त्रियां अपने अखंड सौभाग्य की कामना करती है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज आपको ये ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ये कब से स्टार्ट होता है तो देखो चैत्र कृष्ण एकम से ही गणगौर पूजन आरंभ हो जाता है और चैत्र शुक्ल तृतीया तक ये चलता है, यानी कि 18 दिन ये त्योहार चलता है फ्रेंड्स, 18 दिन आपको ध्यान रखना है, ये बहुत बार पूछ लिया जाता है। अब देखो एक और चीज याद रखनी है आपको कि भाई गणगौर जो है वो कहाँ की प्रसिद्ध है, तो जयपुर और उदयपुर की गणगौर बहुत ही प्रसिद्ध है। और एक और चीज फ्रेंड्स, ये गुलाबी गणगौर मनाई जाती है, तो गुलाबी गणगौर कहाँ मनाई जाती है, तो गुलाबी गणगौर मनाई जाती है नाथद्वारा में।
और कब मनाई जाती है? चैत्र शुक्ल पंचमी को। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में तुलसी विवाह की परंपरा किस तिथि का एका किस तिथि की एकादशी को निभाई जाती है? तो ये तो पता होना चाहिए ना तुलसी पूजा के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हमारा हो जाएगा देव उठनी एकादशी। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा देव उठनी एकादशी। देव उठनी एकादशी करेक्ट आंसर है इसका, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गणेश चतुर्थी किस दिन मनाई जाती है? गणेश चतुर्थी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स। गणेश चतुर्थी जो है ये हर साल भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को मनाई जाती है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राइट आंसर है ऑप्शन सी। और गणेश जी का जो सबसे बड़ा मेला भरता है राजस्थान में, कहाँ भरता है? सवाई माधोपुर में भरता है। नेक्स्ट देखिए, लीचटांस पक्षी का दर्शन किस त्योहार पर शुभ माना जाता है? रक्षाबंधन, दुर्गाष्टमी, धनतेरस या फिर दशहरा। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा दशहरा, राइट आंसर हो जाएगा दशहरा का सबसे बड़ा मेला कहाँ भरता है राजस्थान में? तो कोटा। <clears throat> नेक्स्ट देखिए, किस धर्म में नववर्ष का प्रारंभ नवरोज से होता है? जैन, पारसी, बौद्ध, सिंधी। तो आपका आंसर हो जाएगा पारसी, राइट आंसर है पारसी। पारसी धर्म जो है इसमें नववर्ष का प्रारंभ होता है नवरोज से होता है पारसी। नेक्स्ट देखिए, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपसे पूछा है कि इनमें से ईसाइयों का त्योहार कौन सा नहीं है? ऑप्शन है थर्ड डे, एसेंस डे या फिर ईस्टर डे या फिर क्रिसमस डे। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बाकी के ये जो है ये सभी ईसाइयों के त्योहार हैं। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स। आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि निम्न में से ईसा मसीह के पुनर्जीत होने के उपलक्ष्य में ईसाई कौन सा त्योहार मनाते हैं? हंड्रेड परसेंट सभी का सही आंसर होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्रिसमस, ईस्टर, असेंस डे या फिर थर्ड डे। तो आंसर हो जाएगा ईस्टर डे, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस त्योहार पर विद्या की देवी सरस्वती की पूजा होती है? तो ये तो पता होना चाहिए, सभी को पता होना चाहिए, काफी इजी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है। तो फ्रेंड्स कब होती है? बसंत पंचमी पे होती है। और बसंत पंचमी का जो ये त्योहार है ये मनाया जाता है माघ शुक्ल पंचमी को मनाया जाता है। इस दिन ऋतुराज ऋतुराज जो बसंत है इसके आगमन का प्रथम दिवस मनाया जाता है। भाई ध्यान दीजिएगा, ऋतुराज बसंत के आगमन का प्रथम दिन मनाया जाता है। और भगवान श्री कृष्ण जो हैं वो इस उत्सव के आदि देवता हैं। अगर पूछे जाए कि कौन से भगवान इस उत्सव के आदि देवता है बसंत पंचमी के, तो आदि देवता हैं ये श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण। इसलिए ब्रज प्रदेश में आज के दिन राधा और कृष्ण की लीलाएं रचाई जाती है। कब रचाई जाती है? बसंत पंचमी के दिन।
फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, इस दिन से जो फाग उड़ाना प्रारंभ करते हैं। और मतलब कि देखो, चलो ये चीज़ इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। हाँ, बसंत पंचमी के दिन देवी सरस्वती जो है उनकी पूजा की जाती है और इस दिन लोग पीले वस्त्र के कपड़े पहनते हैं। पीले वस्त्र के ही मतलब कि घरों में मीठे चावल बनाकर भोग लगाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। नेक्स्ट देखिए, भाद्रपद कृष्ण द्वादशी को मनाया जाने वाला त्योहार कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये त्योहार है बच्छ बारस। आंसर हो जाएगा बच्छ बारस, राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा है जल झूलनी ग्यारस का पूछा है। जल झूलनी ग्यारस का पूछा है, जो जल झूलनी ग्यारस है ये कब मनाई जाती है? तो फ्रेंड्स जल झूलनी ग्यारस की बात करें तो सबसे मतलब कि ये वैसे कहाँ इसका मेला भरता है तो उस केस में चित्तौड़गढ़ आंसर होगा और ये मनाई जाती है भाद्रपद शुक्ल एकादशी। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर बताइए। ऊब छठ को शेखावाटी क्षेत्र में क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स ऊब छठ की बात हो रही है जिसको कहा जाता है चाना छठ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Chana Chhath, option D right answer है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दिन नेवलों की पूजा होती है? नेवलों की पूजा किस दिन होती है? तो नेवलों की पूजा, ये तो आंसर सभी को पता होना चाहिए फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी जा चुका है। तो देखो नेवलों की पूजा की बात करें तो निडरी नवमी को होती है, निडरी नवमी ऑप्शन ए राइट आंसर है। और ये कब होती है? तो भाई श्रावण कृष्ण नवमी को होती है। सर्पों के आक्रमण, सर्पों के आक्रमण से बचने के लिए श्रावण नवमी को नेवलों की पूजा की जाती है, जिसे क्या कहते हैं? निडरी नवमी कहते हैं। इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट देखिए, ये देखिए गुरु गोविंद सिंह जयंती कब मनाई जाती है? गुरु गोविंद सिंह जयंती के बारे में बात हो रही है फ्रेंड्स, जिसके लिए आपको चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो देखो गुरु गोविंद सिंह जयंती की बात करें तो पौष शुक्ल सप्तमी को मनाई जाती है। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और आपसे पूछ लिया गया है बड़ी तीज या फिर कहे सातुड़ी तीज या फिर कहे कजली तीज, इन तीनों के नाम से इसे जाना जाता है, कब मनाई जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कीजिए फ्रेंड्स, ये मनाई जाती है भाद्रपद कृष्ण तृतीया को मनाई जाती है। और ये जो त्योहार है ना, इस ये तो हमने देख लिया भाद्रपद कृष्ण तृतीया को मनाया जाता है। और ये त्योहार स्त्रियों द्वारा सुहाग की दीर्घायु और मंगल कामना के लिए मनाया जाता है, जिसमें स्त्रियां दिन भर मतलब व्रत रख करके रात्रि को चंद्रमा को अर्घ दे करके इस व्रत अर्घ देकर और फिर भोजन करती है। तो इस तरह से ये जो ये तीज है ये मनाई जाती है। और हाँ, एक और चीज़ फ्रेंड्स, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखना है, कजली तीज की जो भव्य सवारी निकाली जाती है वो कहाँ निकाली जाती है? तो इस केस में आप आंसर करोगे बूंदी में।
नेक्स्ट, कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाती है। कृष्ण जन्माष्टमी कब मनाई जाती है, इसका आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स कृष्ण जन्माष्टमी की बात करें तो भाद्रपद कृष्ण अष्टमी, भाद्रपद कृष्ण अष्टमी चेक करते हैं कौन से ऑप्शन में, option C, option C right answer हो जाएगा। और देखो इस दिन क्या होता है कि क्यों मनाई जाती है, तो इसे कृष्ण जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है, कृष्ण जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। इस दिन मंदिरों में भगवान श्री कृष्ण की जीवन से संबंधित बहुत ही अच्छी अच्छी झांकियां सजती हैं और पूरे दिन उपवास रखने के बाद में रात को 12 बजे कृष्ण जन्म होने पर श्री कृष्ण की आरती व विशेष पूजा अर्चना करके भोजन ग्रहण किया जाता है। तो ये हमने देखा श्री कृष्ण जन्माष्टमी के बारे में। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरु गोविंद जयंती के बारे में पूछा गया है फ्रेंड्स, तो ये मनाई जाती है पौष शुक्ल सप्तमी को मनाई जाती है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और आपसे पूछ लिया है हरतालिका तीज के बारे में पूछा है, किस दिन इसका पूजन किया जाता है, मतलब नहीं ये पूछा है किस दिन नहीं, ये पूछा है कि भाई इस दिन किसका पूजन किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये किया जाता है गौर शंकर का किया जाता है। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, छोटी तीज का त्योहार किस माह में मनाया जाता है। बात हो रही है फ्रेंड्स छोटी तीज, जिसको श्रावणी तीज भी बोलते हैं। श्रावणी तीज और छोटी तीज में कंफ्यूज नहीं होना है। तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है श्रावण शुक्ल तृतीया को, श्रावण शुक्ल तृतीया को। तो कौन से महीने में मनाया जाता है, श्रावण के महीने में मनाया जाता है। तो ये चीज हम देख चुके हैं। और है ना, हाँ, जयपुर की तीज की सवारी सबसे ज्यादा विश्व में, पूरे विश्व में प्रसिद्ध है जयपुर की तीज की सवारी, ये भी ध्यान रखना है। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरु पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा कहते हैं किसको? आषाढ़ पूर्णिमा, श्रावण पूर्णिमा, भाद्रपद पूर्णिमा, माघ पूर्णिमा। तो फ्रेंड्स गुरु पूर्णिमा की बात करें तो आषाढ़ पूर्णिमा को कहते हैं। आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में गणगौर पूजन उत्सव की तिथि। वैसे गणगौर के बारे में मैंने आपको सारी चीज एक एक चीज बता दी है, तो सारी चीजें यहाँ पे बताने की आवश्यकता नहीं है। तो फ्रेंड्स देखो गणगौर की बात करें तो चैत्र शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा चैत्र शुक्ल तृतीया। और इस त्यौहार की बात करें तो भाई 18 दिन तक ये त्यौहार चलता है। और जो गणगौर का जो मेला है, गणगौर जो है वो कहाँ की प्रसिद्ध है, जयपुर व उदयपुर की प्रसिद्ध है। और इसी तरह से देखो एक जगह का नाम है जो कि है नाथद्वारा, वहां पे क्या होता है, चैत्र शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, किस दिन मैन व्रत किया जाता है?
माघ अमावस्या, भाद्रपद अमावस्या, फाल्गुन अमावस्या या फिर श्रावण अमावस्या। आंसर हो जाएगा माघ अमावस्या, ऑप्शन ए राइट आंसर है। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पंचांग का पहला और अंतिम माह कौन सा होता है? पहला और अंतिम माह बताना है फ्रेंड्स। तो ये तो देखो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, सभी को पता होना चाहिए, सभी को पते मतलब इस टाइप के क्वेश्चन तो इजीली सबको पता होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, पहला महीना कौन सा होता है? चैत्र होता है, और अंतिम कौन सा होता है? फाल्गुन। तो इस केस में आप आंसर करोगे चैत्र और Phalgun, option D right answer है। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ईस्टर के त्यौहार के पीछे ईसाइयों की भावना। तो ये देखो, ये चीज भी मैंने आपको बताई थी कि जो ईसा मसीह हैं इनके पुनर्जीवित होने की खुशियों में मनाते हैं ये ईस्टर त्योहार। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा कि राजस्थानी त्योहार में सबसे ज्यादा गीतों वाला त्योहार कौन सा है? Very very important, Teej, Gangaur, Deepawali या फिर होली। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा गणगौर, क्योंकि इस त्योहार की बात करें तो 18 दिन तक चलता है ये। अब ये 18 दिन तक चलता है तो कब से शुरू होता है? तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए, चैत्र कृष्ण एकम से गणगौर का पूजन जो है वो आरंभ हो जाता है और चैत्र शुक्ल तृतीया तक चलता है। और इस दिन क्या होता है कि मतलब कि जो गणगौर का है ये जो त्योहार, तो मतलब कि शिव और पार्वती के अखंड प्रेम का ये प्रतीक होता है, जिसमें गण का मतलब महादेव होता है और गौरी का मतलब पार्वती होता है। जयपुर और उदयपुर की गणगौर सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। और इसी तरह से एक और गणगौर मनाई जाती है जिसका नाम है गुलाबी गणगौर। फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, गुलाबी गणगौर कहाँ की प्रसिद्ध है? नाथद्वारा की। कब मनाई जाती है? चैत्र शुक्ल पंचमी को। नेक्स्ट देखिए, रामनवमी का त्योहार बताना है। रामनवमी का त्योहार कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स रामनवमी की बात करें तो ये तो आपको पता होना चाहिए, सभी को पता होना चाहिए, इजी सा क्वेश्चन है। आंसर बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आपसे क्या पूछा जा रहा है आप देख सकते हो फ्रेंड्स, रामनवमी का त्योहार आपसे पूछा गया है। तो देखो रामनवमी के त्योहार की बात करें तो ये मनाया जाता है चैत्र शुक्ल नवमी को मनाया जाता है। चैत्र शुक्ल नवमी राइट आंसर हो जाएगा चैत्र शुक्ल नवमी। नेक्स्ट देखिए, धुलंडी का त्योहार, तो ये तो सभी को पता होना चाहिए। धुलंडी का त्योहार जो है ये कब मनाया जाता है? चैत्र कृष्ण एकम को मनाया जाता है। चैत्र कृष्ण एकम राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, किस त्योहार को काली गाय व काले तिल का दान किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तिल चैत या फिर गोपाष्टमी या फिर बच्छबारस या फिर षटतिला एकादशी। तो ये किया जाता है षटतिला एकादशी को, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, त्रिपुर पूर्णिमा किसे कहते हैं? त्रिपुर पूर्णिमा की बात हो रही है फ्रेंड्स। ऑप्शन है अश्विन पूर्णिमा, कार्तिक पूर्णिमा, चैत्र पूर्णिमा या फिर श्रावण पूर्णिमा। तो इसमें से जो ये कार्तिक पूर्णिमा होती है ना, इसी को कहते हैं त्रिपुर पूर्णिमा कहते हैं।
नेक्स्ट देखिए, षटतिला एकादशी को किस भगवान की पूजा की जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा विष्णु भगवान की पूजा की जाती है। ऑप्शन सी राइट आंसर है षटतिला एकादशी को। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपसे पूछा है पीपल पूर्णिमा का त्योहार। क्या पूछा है? पीपल पूर्णिमा का त्योहार आपसे पूछ लिया गया है और इसका आंसर बताना है फ्रेंड्स, क्या होगा राइट आंसर। इसके लिए देखो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, आपके सामने ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्या पूछा है? पीपल पूर्णिमा का त्योहार आपसे पूछा गया है, हमारा आंसर हो जाएगा बैसाख पूर्णिमा। तो देखो बैसाख पूर्णिमा पे क्या होता है, ये जो पीपल पूर्णिमा का त्योहार है इसको मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, नेवलों की पूजा, इसके बारे में तो मैंने बता ही दिया था, निडरी नवमी को की जाती है। नेवलों की पूजा कब की जाती है? निडरी नवमी को की जाती है। और इससे रिलेटेड फैक्ट्स की बात करें तो बताए थे मैंने तो। और और जो देखो हाँ कब की जाती है अगर ये पूछे तो श्रावण कृष्ण नवमी को की जाती है। सर्पों के आक्रमण से बचने के लिए श्रावण नवमी को नेवलों की पूजा की जाती है, जिसको हम कहते हैं निडरी नवमी। नेक्स्ट, राजस्थान में बूढ़ी तीज मनाई जाती है। बूढ़ी तीज की बात हो रही है फ्रेंड्स। देखो बूढ़ी तीज की बात करें तो बूढ़ी तीज कब मनाई जाती है आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स। बूढ़ी तीज कब मनाई जाती है? भाद्रपद कृष्ण तृतीया, भाद्रपद कृष्ण तृतीया। तो आंसर हो जाएगा कौन से ऑप्शन में है? आ, ये रहा ऑप्शन बी में है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। और यहाँ पे देखो इसकी बात करें तो इस दिन व्रत रखकर गायों का पूजन करते हैं और सात गायों को के लिए आटे की सात लोइयां बनाकर उन्हें खिलाकर ही भोजन ग्रहण करते हैं। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, इस दिन क्या होता है, गायों की पूजा करते हैं और सात गायों के लिए सात लोइयां बनाते हैं आटे की, उनको खिलाकर, गायों को खिलाकर तभी जाके भोजन ग्रहण किया जाता है। कब किया जाता है? बूढ़ी तीज पे। कब मनाई जाती है? भाद्रपद कृष्ण तृतीया को। नेक्स्ट देखिए, अक्षय तृतीया की बात हो रही है। अक्षय तृतीया, इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या है, मतलब कि क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अक्षय तृतीया की बात हो रही है जिसको आखा तीज भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है वैशाख शुक्ल तृतीया। तो आंसर हो जाएगा वैशाख, वैशाख शुक्ल तृतीया, यानी कि ऑप्शन ए के साथ हम जा रहे हैं, ऑप्शन ए राइट आंसर है। और तो ये चीज़ तो हमने देख ही ली। और देखो होता क्या है, हाँ एक और चीज़ आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हाँ देखो इस दिन राज्य में हजारों विशेष बाल विवाह संपन्न होते हैं, तो ये भी ध्यान रखना है। और ये एक अबुझ सावा है फ्रेंड्स, पूरे वर्ष का ये एकमात्र अबुझ सावा होता है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, राजस्थान में कजली तीज, कजली तीज के बारे में मैंने सब कुछ आपको बताया था फ्रेंड्स। कजली तीज का त्यौहार कहाँ मनाया जाता है, इसका मेला कहाँ भरता है, तो इसका मेला भरता है फ्रेंड्स बूंदी में भरता है। कजली तीज की बात करें तो इसको सातुड़ी तीज भी बोलते हैं, बड़ी तीज भी बोलते हैं, तो आंसर हो जाएगा बूंदी में। और पूछा जाए कब भरता है तो इस केस में आप आंसर करोगे भाद्रपद कृष्ण तृतीया को, भाद्रपद कृष्ण तृतीया को भरता है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में घुड़ला त्योहार। अब बात हो रही है घुड़ला त्योहार की बात हो रही है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं फ्रेंड्स, इसका आंसर बताइएगा। घुड़ला त्योहार की बात कर रहे हैं हम, जो घुड़ला त्योहार है ये कब मनाया जाता है ये आपसे पूछा गया है। राजस्थान में घुड़ला त्योहार की बात हो रही है तो घुड़ला त्योहार चैत्र कृष्ण अष्टमी को मनाया जाता है। चैत्र कृष्ण अष्टमी राइट आंसर है, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। ये त्योहार है राजस्थान के मारवाड़ क्षेत्र में चैत्र कृष्ण अष्टमी से लेकर के और चैत्र शुक्ल तृतीया तक मनाया जाता है। इस दिन स्त्रियां एकत्रित होकर कुम्हार के घर जाकर छिद्र किए हुए एक घड़ा जो होता है उसमें दीपक रखकर अपने घर पे लाती हैं, गीत गाते हुए लौटती है, ये भी ध्यान रखना है। और ये जो घड़ा है बाद में इसको तालाब में बहा दिया जा, जाता है और इस त्योहार पर चैत्र सुदी शुक्ल तीज का मेला भरता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा त्योहार होली के लगभग एक पखवाड़े बाद मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये त्योहार है गणगौर, और गणगौर के बारे में सारी चीजें मैं कई बार बता चुकी हूँ तो बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट देखिए, जल झूलनी एकादशी। जल झूलनी एकादशी की बात हो रही है फ्रेंड्स, इसका आंसर बताइए क्या होगा राइट आंसर। जल झूलनी या फिर कहें देव झूलनी एकादशी, तो देखो ये कब मनाया जाता है फ्रेंड्स, ये मनाया जाता है भाद्रपद शुक्ल एक ये एकादशी को मनाया जाता है। और मतलब कि जो भाद्रपद शुक्ल एकादशी के दिन देव मूर्तियों को पालकियों में, पालकियां या फिर कहें विमान या फिर कहें वेगान, इसमें विराजमान करके और जुलूस में गांजे बाजे के साथ जलाशय के पास ले जाकर और स्नान करवाया जाता है, तो इसी को कहते हैं जलझूलनी एकादशी। ठीक है, तो ये चीज हमने देख ली है। नेक्स्ट देखिए, श्राद्ध पक्ष जिसके दौरान पूर्वजों की पूजा की जाती है ये कब मनाया जाता है? तो इसका तो सभी को पता होगा आंसर। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा भाद्रपद शुक्ल पूर्णिमा से और जो अश्विन कृष्ण अमावस्या है तब तक, यानी पंद्रह दिन तक, है ना। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से गोगा नवमी, गोगा नवमी के बारे में मैंने एक एक चीज आपको बताई थी फ्रेंड्स, तो देखो बार बार तो रिपीट करेंगे नहीं यहाँ पे। सबसे पहले तो देखो गोगा नवमी की बात करें तो भाद्रपद कृष्ण नवमी पे मनाया जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की नवमी, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। और ये इस दिन मतलब कि हनुमानगढ़ जिले में गोगामेडी नामक स्थान पर मेला भरता है, जहाँ पे लाखों तीर्थ यात्री जो है वो मेले में आकर गोगा जी की पूजा अर्चना करते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्न स्थानों में कौन सा पत्थर मार होली के लिए प्रसिद्ध है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है महावीर जी, भरतपुर या फिर ब्यावर या फिर बाड़मेर। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा बाड़मेर जो है ये बहुत ही प्रसिद्ध है पत्थरमार होली के लिए। नेक्स्ट देखिए, अब देखो यहाँ पे थोड़ा करेक्ट कीजिएगा, कजरी दिया हुआ है, कजरी नहीं कजली, कजली तीज जिसको सातुड़ी तीज भी कहा जाता है, ये किस माह में मनाया जाता है? कई बार मैं बता चुकी हूँ फ्रेंड्स, भाद्रपद, भादों पे मनाया जाता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में त्योहारों का आगमन किस त्योहार से माना जाता है? Very very important, Vaisakh Teej, Shravan Teej, Bhadrapad Teej या फिर ज्येष्ठ तीज। तो आंसर हो जाएगा श्रावण तीज, श्रावण तीज राइट आंसर हो जाएगा। श्रावण तीज से ही राजस्थान में त्योहारों का आगमन माना जाता है और जयपुर की जो तीज है वो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है विश्व में। नेक्स्ट देखिए, जयपुर में तीज की सवारी किस माह में निकाली जाती है? अभी अभी जस्ट पिछले ही क्वेश्चन में हमने देखा है, आंसर हो जाएगा श्रावणी तीज जिसे हम कहते हैं, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में निम्न में से कौन सा त्योहार श्रावण मास में नहीं आता? रक्षाबंधन, जन्माष्टमी, नागपंचमी या फिर तीज। तो फ्रेंड्स इसमें से जो जन्माष्टमी की बात करें, जन्माष्टमी जो है ये नहीं आता श्रावण मास में, बाकी सभी त्योहार जो है ये आते हैं श्रावण मास में। अब देखो जन्माष्टमी की बात करें तो भाद्रपद मास में आता है, भाद्रपद में। नेक्स्ट गोगा नवमी, गोगा नवमी के बारे में सारी चीजें मैं बता चुकी हूँ, तो आंसर आप देख सकते हो भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की नवमी पे, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपसे पूछा है कि निम्न में से कौन सा त्योहार, मतलब कि यहाँ पे बताना है किस स्थान पर पत्थरमार होली के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है, तो बाड़मेर प्रसिद्ध है, बाड़मेर। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा गया है पर्युषण पर्व किस धर्म से संबंधित है? तो फ्रेंड्स ये संबंधित है जैन धर्म से संबंधित है, जैन धर्म, ऑप्शन डी राइट आंसर है। यहाँ देखिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन, और आपसे पूछ लिया गया है कि राजस्थान में कौन से क्षेत्र में चैत्र शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मैंने बताया था नाथद्वारा में मनाई जाती है। कहाँ मनाई जाती है? नाथद्वारा। जब मैंने गणगौर के बारे में बताया था तभी जाके मैंने इसके बारे में बताया था, गुलाबी गणगौर के बारे में, जो कि नाथद्वारा में मनाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में प्रत्येक वर्ष चैत्र मास में गणगौर पूजन उत्सव की तिथि बताइए। तो तिथि भी मैंने आपको बता दी थी, तो चैत्र शुक्ल पक्ष तृतीया आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से पर्व के मौके पर ढूंढ बांटा जाता है, हमें उस पर्व का उसका नाम बताना है। जिस दिन जब ढूंढ बांटा जाता है तो ये होली पे बांटा जाता है फ्रेंड्स, होली पे बांटा जाता है।
नेक्स्ट, आ, कौन से महीने में तीज का त्योहार मनाया जाता है? तीज का त्योहार कौन से महीने मनाया जाता है? ऑप्शन है श्रावण, चैत्र, वैशाख या फिर माघ। तो ये मनाया जाता है श्रावण में, ऑप्शन ए राइट आंसर, जिसको श्रावणी तीज भी बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में ऊब छठ का जो पर्व है ये कब मनाया जाता है? फ्रेंड्स ऊब छठ की अगर हम बात करें तो भाद्रपद कृष्ण षष्ठमी आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, जूटन मियाँ का तमाशा किस त्योहार के दिन खेला जाता है? शीतलाष्टमी, धुलेंडी, दशहरा या फिर अक्षय तृतीया। तो ये क्या जाता है? ये Sheetalashtami, option A right answer है। नेक्स्ट देखिए, इनमें से आपको बताना है कि कौन सी पूर्णिमा है जिसको रास पूर्णिमा भी कहा जाता है। रास पूर्णिमा, तो फ्रेंड्स रास पूर्णिमा कहते हैं अश्विन पूर्णिमा को कहते हैं, अश्विन पूर्णिमा को कहते हैं रास पूर्णिमा। नेक्स्ट देखिए, तिल चौथ का व्रत किस माह में होता है? तिल चौथ का व्रत माघ, अश्विन, कार्तिक, वैशाख। तो फ्रेंड्स ये होता है माघ में होता है, ऑप्शन ए माघ। और देखो इसको ना संकट चौथ और या फिर वक्रतुंडी चतुर्थी या फिर तिलकुटा चौथ भी कहते हैं। इस दिन गणेश जी और चौथ माता की तिलकुटे का मतलब पूजा होती है और भोग लगाया जाता है तिलकुटे का। नेक्स्ट, राजस्थान में बड़ी तीज मनाई जाती है। बड़ी तीज कब मनाई जाती है? तो फ्रेंड्स बड़ी तीज भाद्रपद कृष्ण तृतीया को मनाई जाती है, भाद्रपद कृष्ण तृतीया। और देखो बड़ी तीज है, इसी को सातुड़ी तीज, कजली तीज ये भी कहते हैं। और इसका प्रसिद्ध जो मेला लगता है कजली तीज का, आ, सबसे बड़ी सवारी प्रसिद्ध है कहाँ की? बूंदी की, बूंदी में मेला लगता है। नेक्स्ट देखिए, बौद्ध पूर्णिमा किस माह में मनाई जाती है? वैशाख, चैत्र, फाल्गुन, कार्तिक। तो फ्रेंड्स बौद्ध पूर्णिमा की बात करें वैशाख, वैशाख में मनाई जाती है, ऑप्शन ए वैशाख। नेक्स्ट देखिए, किस उत्सव के साथ मांगलिक कार्य को प्रारंभ माना जाता है? मांगलिक कार्य इनको प्रारंभ माना जाता है देव उठनी एकादशी, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। और देखो कार्तिक शुक्ल एकादशी को देव उठनी ग्यारस समस्त मांगलिक कार्यों को प्रारंभ करने के रूप में मनाई जाती है, ये भी ध्यान रखना है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखिए, राजस्थान में खेजड़ी वृक्ष की पूजा किस पर्व पर की जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑप्शन है गणगौर, तीज, होली या फिर दशहरा। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा दशहरा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, हिंदू पंचांग के अनुसार छोटी तीज का त्योहार किस माह में मनाया जाता है? श्रावण, चैत्र, वैशाख, भाद्रपद। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा Shravan, option A right answer है श्रावण। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्रम संवत पंचांग के अनुसार गणगौर त्योहार किस दिन मनाया जाता है? गणगौर त्योहार के बारे में सारे फैक्ट्स ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ। चैत्र शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है, चैत्र शुक्ल तृतीया को गणगौर त्योहार मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, ईस्टर त्योहार के पीछे ईसाइयों की भावना, ये भी मैंने आपको बताई थी कि जो ईसा मसीह हैं इनके पुनर्जीवित होने की खुशी में त्योहार मनाया जाता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा है विक्रम संवत के किस माह में गणगौर का त्योहार मनाया जाता है? तो गणगौर का त्योहार मनाया जाता है चैत्र माह में, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा है कि विक्रम संवत पंचांग के अनुसार, यहाँ पे देखो क्या पूछा है, एक सेकेंड, शीतलाष्टमी के बारे में पूछा है किस दिन मनाई जाती है? शीतलाष्टमी, शीतलाष्टमी मनाई जाती है चैत्र कृष्ण अष्टमी को मनाई जाती है। चैत्र कृष्ण अष्टमी आपको ध्यान रखना है, इस दिन मनाई जाती है ये शीतलाष्टमी। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा त्योहार श्रावण के महीने में नहीं आता? नागपंचमी, तीज, रक्षाबंधन या फिर जन्माष्टमी। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा जन्माष्टमी। और जन्माष्टमी के बारे में मैंने बताया था भाद्रपद के महीने में आता है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान के कौन से क्षेत्र में चैत्र शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है? मैंने आपको बताया था गुलाबी गणगौर मनाई जाती है चैत्र शुक्ल पंचमी को नाथद्वारा में। ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंचल जिसे होली के अवसर पर इजोली की सवारी निकालने की परंपरा है, ये कहाँ पे है ये बताना है। उदयपुर, भिनाई, ब्यावर, बाड़मेर। तो फ्रेंड्स ये है बाड़मेर में। नेक्स्ट देखिए, विक्रम संवत के अनुसार एक वर्ष में आने वाले निम्न त्योहारों का क्रम बताना है प्रारंभ से अंत तक। तो फ्रेंड्स देखिए, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गणगौर, गणगौर के बाद ये कृष्ण जन्माष्टमी और उसके बाद गणेश चतुर्थी, फिर गणेश चतुर्थी के बाद दीपावली। तो इस तरह से आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखो सीक्वेंस देख सकते हो इस तरह से करके। नेक्स्ट देखिए, जैन समुदाय द्वारा पर्युषण पर्व जिस माह में मनाया जाता है उस माह का नाम बताना है। तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है भाद्र मास में, भाद्रपद में मनाया जाता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस हिंदू महीने में तेजाष्टमी मनाई जाती है? तेजाष्टमी की बात करें तो ये मनाई जाती है भाद्रपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुड़ी पड़वा का त्योहार मनाया जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चैत्र शुक्ल एकम, वैशाख कृष्ण एकम, ज्येष्ठ अमावस्या या फिर चैत्र कृष्ण अष्टमी। आंसर होगा चैत्र शुक्ल एकम, राइट आंसर हो जाएगा। गुड़ी पड़वा का त्योहार मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, यमराज की पूजा करने का प्रचलन निम्न में से किस त्योहार का है? तो देखो यमराज की पूजा किस त्योहार पे की जाती है? तो फ्रेंड्स ये की जाती है धनतेरस पे की जाती है भाई यमराज की पूजा। नेक्स्ट देखिए, वासंतीय नवरात्रे किस माह में आते हैं? बात हो रही है किसकी? वासंतीय नवरात्रों की बात हो रही है, जिसके लिए ऑप्शन है आपके सामने चैत्र मास, अश्विन मास, फाल्गुन मास या फिर कार्तिक पूर्णिमा। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा चैत्र मास। और फ्रेंड्स देखिए, वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। नेक्स्ट देखिए, श्रावण मास की पूर्णिमा को निम्न में से कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? श्रावण मास की पूर्णिमा की बात हो रही है तो रक्षाबंधन मनाया जाता है, रक्षाबंधन। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के सेशन को यहीं कंप्लीट करते हैं। पूरे क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन दिखाई दे रहा होगा आपको बगल में, जिसको क्लिक कर ले ताकि जो भी हम वीडियो डालेंगे उसकी नोटिफिकेशन ईजिली आप तक पहुंच पाएंगे। Thank you for watching this video.